हेलो दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BPSC shikshak Bharti में। मैं आप सभी को लेखक परिचय बता रही थी जो कक्षा 11 और 12 यानी कि दिगंत भाग 1 और 2 में आपको लेखक पढ़ने हैं। तो उनका एक पार्ट जो है मैंने आप सभी को बना के दे दिया था, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आज आगे के जो लेखक और कवि हैं उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे, क्योंकि अधिकतर जो प्रश्न होते हैं वो आपके लेखकों के जन्म वर्ष या फिर क्रमानुसार लगाना आदि इस या फिर उनकी काव्य रचनाएँ पूछी जाती है। तो ये आप कह सकते हैं कि यहाँ से आपका 2 से 3 प्रश्न बन सकता है। और यहाँ पे अगर फाइट की बात करूँ तो देखिए परीक्षा में एक एक नंबर से फाइट होगा और इस बार का जो कंपटीशन है वो ज़्यादा ही होना है। तो चलिए हम प्रश्नों को शुरू कर लेते हैं, सॉरी प्रश्नों को नहीं, लेखकों के परिचय को पढ़ लेते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो, फालतू इधर-उधर की बातें हम नहीं करेंगे, सीधा अपने टॉपिक पे आते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जयशंकर प्रसाद जी के बारे में जानेंगे। तो जयशंकर प्रसाद जी का जन्म अठारह सौ नवासी ईस्वी, अब इनका तो आप ये याद कर लीजिएगा, यहाँ मैं कह सकती हूँ कि ये जो है इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इनकी रचनाएँ अधिकतर पूछी जाती है। इनका निधन 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। जन्मस्थान वाराणसी और इनके पिता का नाम देवी प्रसाद साहू था। पितामह का नाम जो है शिवरत्न साहू था। सुरती तंबाकू बनाने के कारण सुगनी साहू के नाम से ये विख्यात थे। अब रचनाओं के ऊपर बात कर लेते हैं क्योंकि अधिकतर प्रश्न जन्म के अलावा, जन्म और जन्म स्थान के अलावा जो पूछी जाती है वो होती है रचनाएँ। तो कलाधर उपनाम से ब्रज भाषा में सवैयों की इन्होंने रचना की, तो इनका जो उपनाम था वो क्या था, कलाधर। प्रसाद की प्रेरणा से उनके भांजे अंबिका प्रसाद ने इंदु का प्रकाशन 1909 से प्रारंभ किया। कालक्रम के अनुसार चित्राधार जो है इनका प्रथम संग्रह है। अब यहाँ पे एक बात मैं बता दूं कि कई बार जो है, अ, जयशंकर प्रसाद जी की प्रथम रचना पूछी जाती है तो वो है चित्राधार, ये ध्यान रखिएगा, जिसमें कहानी, नाटक आदि रचनाएं जो है इनकी संकलित है। काव्य रचनाएं भी इनकी पूछी जाती है तो झरना, आंसू, लहर इनकी काव्य संकलन है। वहीं पे अतुकांत रचनाएं देखिए, महारा-, महाराणा का महत्व, करुणालय और प्रेम प्रतीक। वहीं पे प्रबंध काव्य की बात करें तो कामायनी, अगर वैसे भी आपको क्रमानुसार पूछा जाए तो देखिए झरना, आंसू, लहर, कामायनी, ये याद रख लीजिएगा, इनकी काव्य रचनाएं अगर पूछी जाए। बाकी ये अगर विधा पूछी जाए तो ये इनकी प्रबंध काम काव्य है। और कामायनी, कामायनी का प्रकाशन वर्ष क्या है, देखिए कई बार इनको क्रम से लगाना भी पूछा गया है।
और तो इनको याद रखिए, कामायनी का अलग से भी पूछा गया है तो कहीं पे अगर 1935 दिया जाता है, कहीं पे 1936 दिया जाता है तो इस चीज़ का ध्यान में रखिएगा। अगर 35 दिया है तब भी आप टिक करेंगे 36 दिया है तब भी। मोस्टली आपको 35 ही मिलता है, यहाँ 36 दिया गया है तो अब इसके अनुसार चलते हैं। चलिए नाटक पे आ जाते हैं तो कल्याणी परिणय, प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, कामना, जन्मेजय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी। तो इनके द्वारा लिखे गए नाटक महत्वपूर्ण हैं, इनका क्रम अनुसार जो है ज़रूर पूछा जाता है, वो याद कर लीजिए। अब आपको कहाँ नाटक कौन से पढ़ने हैं तो इनके द्वारा लिखा गया स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी, इन तीनों नाटकों को आपको पढ़ना है। इसके अलावा बाकी जो इनके नाटक हैं उनको क्रमानुसार पढ़िएगा, ठीक है। बाकी प्रश्न भी हम करते रहेंगे। और इनके द्वारा लिखी गई कहानियाँ भी पूछी जाती है, तो छाया, प्रतिध्वनि और इंद्रजाल, ये इनके द्वारा लिखे गए कथा संग्रह है। उपन्यास की बात करें तो कंकाल, तितली और इरावती, ये इनके द्वारा लिखे गए उपन्यास है। और इरावती जो है इनका अधूरा उपन्यास है। कई बार इनके अपूर्ण उपन्यास से भी प्रश्न पूछा गया है कि इनका अपूर्ण उपन्यास कौन सा है, तो आप जान सकते हैं कि ये हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण हैं, इनके द्वारा लिखी गई सभी रचनाएं हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण हैं। चलिए अगली कवित्री है सुभद्रा कुमारी चौहान। इनका जन्म है 16 अगस्त 1904 ईस्वी, निधन है 15 फरवरी 1948 ईस्वी। बसंत पंचमी के दिन नागपुर से जबलपुर वारा वापसी में कार दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी। जन्म स्थान है निहालपुर, इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश। माता पिता का नाम इनके श्रीमती घिराज कुंवर एवं ठाकुर रामनाथ सिंह। इनके पति का नाम ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान, खंडवा, मध्य प्रदेश निवासी से 1919 में इनका विवाह हुआ। ठाकुर लक्ष्मण सिंह अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त कुली प्रथा और गुलामी की नशा नामक नाटकों के लेखक, प्रसिद्ध पत्रकार, स्वतंत्रता सेनानी और कांग्रेस के नेता थे। अब बात कर लेते हैं इनकी कृतियों की। अक्सर जो है इनकी कृतियाँ भी पूछी जाती है, तो देखिए मुकुल कविता संग्रह है। पूछा जाता है कि इनका कविता संग्रह कौन सा है, तो मुकुल, त्रिधारा, बिखरे मोती, सभा के खेल इनका कहानी संग्रह है, लेकिन इनकी कविताएं जो है वो आप ध्यान रखिएगा, मुकुल, त्रिधारा और बिखरे मोती, ये तीन हो गए। मुकुल पर 1930 में हिंदी साहित्य सम्मेलन का सेक सेकसरिया पुरस्कार जो है इनको मिला हुआ है, ठीक है। तो इनकी कृतियां आप देख लें, स्पेशली कविता संग्रह की बात हो रही है। चलिए अगले जो कवि हैं वो है शमशेर बहादुर सिंह। इनका जन्म है 13 जनवरी 1911 ईस्वी, निधन है उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी। जन्म स्थान है देहरादून, उत्तराखंड। माता पिता के नाम इनका प्रभुदई माता का नाम है और तारीफ सिंह पिता का नाम है, जो कलेक्ट्रेट में रीडर और साहित्य प्रेमी थे।
चलिए अब बात करते हैं इनकी रचनाओं की। 1932-33 में जो है इन्होंने लिखना शुरू किया था। ये दूसरा सप्तक में आ, शामिल कवियों में है शमशेर बहादुर सिंह। दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब है? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। ये चीज़ें हो गई। चलिए अब इनकी रचनाएं पढ़ लेते हैं। तो देखिए दूसरा सप्तक, कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, चुका भी नहीं हूँ मैं, इतने पास अपने, उदिता, बात बोलेगी हमने, काल तुझसे होड़ है मेरी, टूटी हुई बिखरी हुई, कहीं बहुत दूर से सुन रहा हूँ, सुकून की तलाश। तो ये सभी जो है इनके द्वारा रचित रचनाएं हैं। प्रतिनिधि कविताएं, संपादक डॉक्टर नामवर सिंह, सभी कविताएं इनके द्वारा जो है प्रतिनिधि कविताएं नाम से कविताओं का संग्रह है, जिसके संपादक नामवर सिंह है। इसके अलावा इन्होंने डायरी, विविध प्रकार के निबंध एवं आलोचना भी फुटकर रूप से प्रकाशित किए हैं। आपको यहाँ जो याद रखना है, अगर बात की जाए तो दूसरा सप्तक याद रखिएगा कि उसका प्रकाशन वर्ष कब है और शमशेर बहादुर सिंह किस सप्तक के कवि हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए इनकी रचनाओं में कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, चुका भी नहीं हूँ मैं, इतने पास अपने, बात बोलेगी काल तुझसे होड़ मेरी। तो इतने नाम तो आप ज़रूर याद रख लीजिए। चलिए अब बात करेंगे अगले कवि गजानन माधव मुक्तिबोध की। इनका जन्म है तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी, निधन है ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी, जन्म स्थान है श्योपुर, ग्वालियर, मध्य प्रदेश। इनके माता पिता का नाम है पार्वती बाई और माधव राज मुक्तिबोध। अब बात करते हैं इनके द्वारा कृतियों के बारे में। ये भी क्या है, तार सप्तक के एक कवि हैं। तार सप्तक क्या है, पहला जो सप्तक है वो क्या है, तार सप्तक के नाम से है। तो ये पहले जो तार सप्तक है उसके कवि हैं। इनकी रचना है चांद का मुँह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, ये दोनों इनकी कविता संग्रह है। काठ का सपना, वी पात्र, सतह से उठता आदमी, ये इनके कहानियाँ हैं। कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, जिसका नया संस्करण अब कुछ परिवर्तित रूप में आखिरी रचना क्यों नाम से प्रकाशित हुआ है। समीक्षा की समस्याएं, एक साहित्यिक डायरी, इनके द्वारा रचित जो है आलोचना है, तथा भारत इतिहास और संस्कृति इनके द्वारा रचित इतिहास ग्रंथ है। मुक्तिबोध रचनावली छह खंडों में नेमी चंद्र जैन के संपादन में राजकमल से प्रकाशित है, ठीक है। तो इनकी जो रचनाएं हैं वो क्या है, मुक्तिबोध रचनावली नाम से प्रकाशित है, जिसके संपादक नेमीचंद्र जैन है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे अगले कवि रघुवीर सहाय के बारे में। इनका जन्म 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी है और निधन इनका तीन तीस दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी है। जन्म स्थान है लखनऊ, उत्तर प्रदेश। इनके पिता का नाम है हरदेव सहाय, जो कि एक शिक्षक थे।
इनके अब सम्मान की बात करें तो देखिए, लोग भूल गए हैं कि इनको जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। तो कई बार <clears throat> जो है सम्मान से भी कि प्रश्न पूछ लेते हैं, इसलिए मैंने आपको बता दिया इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है मिला हुआ है। अब बात कर लेते हैं इनकी कृतियों की। तो कविता दूसरा सप्तक में एक कवि के रूप में ये शामिल है। अब इनकी रचनाएं हैं सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, लोग भूल गए हैं, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ। इनका क्रमानुसार भी लगाना कितनी बार परीक्षा में यूजीसी नेट की परीक्षाओं में पूछा गया है। इनके द्वारा रचित कहानियां हैं सीढ़ियों पर धूप में, रास्ता इधर से है, जो आदमी हम बना रहे हैं। निबंध की बात करें तो सीढ़ियों पर धूप में, अब यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए कि ये जो सीढ़ियों पर धूप में है ये इनके द्वारा कविता है, कहानी है, निबंध है। दिल्ली मेरा परदेश लिखने का कारण, उबे हुए आदमी वे और नहीं होंगे जो मारे जाएंगे, यथार्थ यथाशक्ति स्थिति नहीं। ये सभी जो इनकी रचनाएं हैं निबंध है। इसके अतिरिक्त अनुवाद कार्य भी इन्होंने किया है। संपूर्ण रचनावली छह खंडों में राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित है। तो चलिए इनके द्वारा जो मुख्य रूप से अब आप कहेंगे कि हम इतना कैसे याद करें, तो आपको ये याद रखना है कि ये किस सप्तक में शामिल है, तो ये दूसरा सप्तक में शामिल है, पहली चीज़ हो गई। उसके अलावा जो इनकी ये रचनाएं हैं उनको देख लीजिएगा। बस ये दो काम आपको करने हैं बस, और कुछ नहीं। ये जो महत्वपूर्ण है वही मैं आपको बता रही हूँ। चलिए अब बात करेंगे विनोद कुमार शुक्ल की। इनका जन्म एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। गांव है इनका राजनांदगांव छत्तीसगढ़। निवास स्थान है इनका रायपुर छत्तीसगढ़। इनको सम्मान कौन कौन से प्राप्त हुए तो रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार, दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान, साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है इनको मिला हुआ है। इनके द्वारा रचित कृतियों के बारे में बात कर लेते हैं तो पहला कविता संग्रह लगभग जय हिंद पहचान सीरीज के अंतर्गत उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित है। वह आदमी नया गरम कोट पहनकर चला गया विचार की तरह। अब जो इसमें आपकी कविता दी गई है वो इसी कविता संग्रह में शामिल है। सब कुछ होना बचा रहेगा, अतिरिक्त नहीं, सभी कविता संकलन है। ये सारे क्या हैं, इनके द्वारा रचित कविता संकलन है। नौकर की कमीज़ अधिकतर पूछा जाता है किसकी रचना है, तो विनोद कुमार शुक्ल की ये रचना है। खिलेगा तो दिखेगा दिखेंगे, दीवार में एक खिड़की रहती थी, इनके द्वारा रचित उपन्यास है। पेड़ पर कमरा महाविद्यालय इनके द्वारा रचित कहानी संग्रह है। अब इनके द्वारा देखिए नौकर की कमीज उपन्यास पर मणि कौल द्वारा जो है फिल्म का निर्माण हुआ है। ठीक है, चलिए अब अगले जो लेखक हैं वो हैं अशोक वाजपेयी। इनका जन्म है सोलह जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी, जन्म स्थान है दुर्ग छत्तीसगढ़।
इनका मूल निवास है सागर, मध्य प्रदेश। इनकी माता का नाम है निर्मला देवी और पिता का नाम है परमानंद वाजपेयी, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे इनको कौन सा सम्मान जो है प्राप्त हुआ है, तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है प्राप्त हुआ है। दयावती मोदी कवि शेखर सम्मान, फ्रेंच सरकार का officer of the award of arts and letters 2005 में, पोलिश सरकार का officer of the order of cross 2004 सम्मान जो है इनको मिला हुआ है। चलिए अब बात करते हैं इनकी रचनाओं के बारे में। तीन दर्जन से लगभग मौलिक और संपादित रचनाएं जो है इन्होंने रची है। शहर अय भी संभावना, एक पतंग अनंत में, अगर कितने से, तत्पुरुष, कहीं नहीं वहीं, बहुरी अकेला, थोड़ी सी जगह, घास में दुबका आकाश, अविन्यो, अभी कुछ और, समय के पास समय, इबारत से गिरी या मात्राएं, कुछ रफू कुछ बिगड़े, उम्मीद का दूसरा नाम, विवक्षा, दुख चिट्ठी रसा है। इनके द्वारा ये सारी क्या है, कविता संग्रह है। फिलहाल कुछ पूर्वग्रह, समय से बाहर, सीढ़ियाँ शुरू हो गई, कविता का गल्प, कवि कह गया है, ये इनके द्वारा रचित आलोचना है। तीसरा साक्ष्य, साहित्य विनोद, कला विनोद, पुनर्वसु, कविता का जनपद इनकी संपादित कृतियाँ हैं। इसके अतिरिक्त मुक्तिबोध अज्ञेय, शमशेर की चुनी हुई कविताओं का इन्होंने संपादन किया है। कुमार गंधर्व, निर्मल वर्मा, जैनेन्द्र कुमार, हजारी प्रसाद द्विवेदी और अज्ञेय का पर एकाग्र संपादित पुस्तकें हैं इन्होंने। कभी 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 कभार जो है इनके द्वारा लिखित स्तंभ लेखन है। चलिए अब है बात करेंगे ज्ञानेंद्र पथिक के बारे में। इनका जन्म 1 जनवरी 1950 को है। जन्म स्थान है पथरगामा, गोड्डा, झारखंड। इनकी माता का नाम है सरला देवी और पिता पिता का नाम है देवेंद्र प्रसाद चौबे। अब इनको कौन सा सम्मान प्राप्त हुआ है, तो पहला पहले सम्मान 2006 में और संशयात्मा के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार 2006 में प्राप्त हुआ है। कृतियों की बात करें तो आंख हाथ बनते हुए, शब्द लिखने के लिए यह कागज़ बना है, गंगा तट 2000 में, संशय आत्मा 2004 में। तो देखिए 2004 में जो है इन्होंने संशय आत्मा लिखा है और 2006 में जो है इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार उस पर मिला है। भिन्नसार 2006 में, कवि ने कहा 2007, ये सारी क्या है इनकी कविता संग्रह है। एक चक्रा नगरी इनके द्वारा रचित काव्य नाटक है। पढ़ते गढ़ते कथितर गद्य विधा है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे प्रेमचंद की।
जन्म है इनका इकतीस जुलाई 1880 ईस्वी। प्रेमचंद का जन्म जो है अधिकतर परीक्षा में पूछा जा गया है। इनका निधन 8 अक्टूबर 1936 में हुआ है। जन्म स्थान है लमही, वाराणसी, उत्तर प्रदेश। प्रेमचंद का जन्म स्थान भी अधिकतर पूछा गया है। इनका मूल नाम क्या है? धनपत राय। आरंभ में इन्होंने जो है नवाब राय के नाम से लिखा है, तो एक एक पॉइंट इसके महत्वपूर्ण है। इनकी माता का नाम है आनंदी देवी और पिता का नाम है मुंशी अजायब राय। चलिए अब बात करते हैं इनके द्वारा रचित संपादित पत्रिकाओं की। वो भी परीक्षा में पूछा जाता है तो इसलिए मैं उसको बता रही हूँ। इनके द्वारा मर्यादा, माधुरी, जागरण और हंस इन पत्रिकाओं का जो है संपादन कार्य किया गया है। अब बात करते हैं इनके द्वारा रचित रचनाओं की। सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान इनके द्वारा रचित मौलिक उपन्यास है। इनके उपन्यास, इसका प्रकाशन वर्ष देख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए प्रेमचंद की जीवनी मैंने पहले भी बता रखी है, बाकी ये महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इनको क्रमानुसार लगाना बराबर पूछा गया है। इनका वर्ण विषय क्या है वो पूछा गया है। इसके पात्र क्या हैं वो पूछे गए हैं। तो प्रेमचंद जी के ये सारे उपन्यास कितने महत्वपूर्ण हैं आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करूं तो गबन सॉरी गोदान उपन्यास की, ये तो आपको प्रेमचंद जी के सभी उपन्यासों के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा उनके गोदान उपन्यास को, इसको आप पढ़ेंगे क्योंकि इसमें से क्या पूछा जाता है, तो गोदान उपन्यास से आपको कथन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई कि आपको प्रेमचंद के विषय में क्या जानकारी रखनी है। चलिए, इन्होंने लगभग 300 से अधिक कहानियाँ लिखी है। मानसरोवर आठ खंडों में जो विभाजित है उसमें इन सभी का संकलन है। चलिए अब बात करेंगे रामचंद्र शुक्ल की। इनका जन्म है अठारह सौ चौरासी ईस्वी, आश्विन पूर्णिमा, संवत उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी। निधन है दो फरवरी उन्नीस सौ इकतालीस काशी में। जन्म स्थान है अगोना, जिला बस्ती, उत्तर प्रदेश। इनके पिता का नाम है पंडित चंद्रबली शुक्ल। अब इनके द्वारा कौन-कौन सी, इनको कौन सी वृत्तियां जो है इन्होंने की है, देखिए उन्नीस सौ आठ में काशी नागरिक प्रचारणी सभा की परियोजना, हिंदी शब्द सागर में सहायक संपादक के रूप में इन्होंने काम किया है। नागरिक प्रचारणी सभा पत्रिका का जो है इन्होंने संपादन कार्य किया है। 1921 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अध्यापन किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें महत्वपूर्ण हो गई। चलिए अब ये प्रमुख कृतियाँ क्या है। मधुस्रोत इनका कविता संग्रह है।
गोस्वामी तुलसीदास, जायसी ग्रंथावली की भूमिका, भ्रमर गीत सात, रसमीमांसा, संपादक विश्वनाथ प्रसाद मिश्र त्रिवेणी, संपादक कृष्णानंद, पाठालोचन और आलोचना, हिंदी साहित्य का इतिहास, साहित्य का इतिहास। श्री राधा कृष्ण दास की जीवनी, इनके द्वारा रचित जीवनी है चिंतामणि भाग एक, चिंतामणि भाग दो। भाग दो के संपादक कौन है? विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। चिंतामणि भाग तीन, जिसके संपादक हैं डॉक्टर नामवर सिंह। ये सभी इनके द्वारा रचित निबंध है। यहाँ से लेके यहाँ तक जो है इनके द्वारा रचित जो है निबंध है। विश्व प्रपंच लंबी भूमिका के साथ जो है इन, इन्होंने अनुवाद किया है। कल्पना का आनंद, शशांक, बुद्धिचरित, ये सभी इनके अनुवादित ग्रंथ है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे विष्णु भट्ट गोडसे वरसईकर की। <clears throat> इनका जन्म 1828 ईस्वी है, ग्राम वरसईकर, रायगढ़, महाराष्ट्र। इनके पिता का नाम है पंडित बालकृष्ण भट्ट। और इनकी कृति की बात करें तो इन्होंने एकमात्र कृति माझा प्रवास यानी कि मेरा प्रवास मूल मराठी भाषा में इन्होंने रचना की है, ठीक है। बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। और अब बात करेंगे कुमार गंधर्व की। इनका जन्म है 8 अप्रैल 1924 ईस्वी, निधन है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, जन्म स्थान है ग्राम सुले भावी, जिला बेलगांव, कर्नाटक। इनका मूल नाम तो कुमार गंधर्व का मूल नाम क्या है? तो शिवपुत्र कोमकली। इनके पिता का नाम है सिद्धरमैया कोमकली, गायक और कोमकली मठ प्रधान हैं। इनका निवास है देवास, मध्य प्रदेश। प्रमुख कृतियों की बात करें तो अनूप राग विलास एवं अनेक लेख, निबंध और टिप्पणियां पत्र पत्रिकाओं में बिखरी हुई अनेक रचनाएं जो है इनकी अप्रकाशित है। चलिए इनको सम्मान कौन कौन से प्राप्त है? तो भारत सरकार की संगीत नाटक अकादमी के सदस्य है, भारत भवन भोपाल के स्थायी सदस्य हैं। इनको कालिदास सम्मान, राष्ट्रपति द्वारा पद्म भूषण सम्मान, विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन द्वारा डीलिट की उपाधि, ये सभी इनको सम्मान प्राप्त हुए हैं। चलिए अब बात करेंगे सत्यजीत राय की। इनका जन्म है 1921 ईस्वी, निधन है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, जन्म स्थान है सौ गढ़पार रोड, दक्षिणी कोलकाता, पश्चिम बंगाल। इनकी माता का नाम है सुप्रभा राय और पिता का नाम है सुकुमार राय। इनके, इनका बचपन जो है वो भवानीपुर में नाना के घर पर हुआ और प्रारंभिक शिक्षा भी इनकी वहीं हुई। अब बात करेंगे इनको, इनकी वृत्तियाँ कौन आ, इनको कौन से सम्मान प्राप्त है? तो विश्व सिनेमा के सर्वश्रेष्ठ सम्मान ऑस्कर पुरस्कार से जो है इनको सम्मानित किया गया है। सिनेमा, साहित्य एवं चित्रकला के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया है। अनेक बंगला राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से इनको सम्मानित किया गया है। इनके द्वारा प्रमुख कृतियाँ कौन कौन सी लिखी गई है? फल, फिल्में जो कि बंगला भाषा में है तो पाथेर पंचाली, अपराजितो, जलसाघर, अपूर्व संसार, कंचनजंगा, महानगर, चारुलता, नायक, गोपी गायन, बा, बाघा बायन, अरण्यर दिन रात्रि, प्रतिद्वंदी, सीमाबद्धो, जन अरण्य, घरे बाहिरे, आगंतुक आदि। तो ये इनके द्वारा रचित बंगला की फ़िल्में हैं। बात करेंगे हिंदी साहित्य की तो हिंदी अनुवाद इन्होंने कौन सा किया है? तो शतरंज के खिलाड़ी और सदगति, ये दोनों किसके हैं? तो प्रेमचंद जी के हैं। कहानियाँ। प्रोफेसर शंकु के कारनामे, जहांगीर की स्वर्ण मुद्रा, कुछ कहानियाँ, कुछ और कहानियाँ इनके द्वारा रचित कथा साहित्य है। चलचित्र कल और आज इनके द्वारा रचित निबंध है, ठीक है। अब बात करेंगे भोला पासवान शास्त्री की। इनका जन्म है 1914 ईस्वी, निधन है 10 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी। जन्म स्थान है बैरगाछी, जिला पूर्णिया, बिहार। इनके पिता का नाम है धूसर पासवान। चलिए अब बात करेंगे इन्होंने कौन-कौन से संपादन कार्य किए हैं। तो पूर्णिया से प्रकाशित हिंदी साप्ताहिक पत्रिका राष्ट्र संदेश का इन्होंने संपादन कार्य किया है। पटना के हिंदी दैनिक दैनिक राष्ट्रवाणी एवं कलकत्ता के दैनिक पत्र लोकमान्य के संपादक मंडल में ये सदस्य रहे हैं। इनकी कृतियों की बात करें तो वियतनाम की यात्रा, वाणी प्रकाशन नई दिल्ली से उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित, अन्य लेख टिप्पणियां आदि अब तक अप्रकाशित है, यानी कि इनके द्वारा एक ही रचना आपको पढ़नी है, वियतनाम की यात्रा। अब बात करेंगे फणीश्वरनाथ रेणु की, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो इनका जन्म 4 मार्च 1921 ईस्वी, निधन आपका इनका 11 अप्रैल 1977 ईस्वी। जन्म स्थान है औराही हिंगना, जिला पूर्णिया, वर्तमान जो है अररिया जिला, बिहार। इनके पिता का नाम शिलानाथ मंडल है। इनकी शिक्षा की बात कर आ, बात कर लेते हैं इनके द्वारा रचित रचनाओं के बारे में। तो मैला आंचल जो कि आपको पढ़ना है, इसके पात्र पढ़िएगा। मैला आंचल के आप पात्र पढ़ेंगे, इनके कथन पढ़ेंगे और मैला आंचल की जो कहानी है वो आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि कहानियों से आपको कथन पूछे जाते हैं। तो मैला आंचल यहाँ पे इनके द्वारा रचित महत्वपूर्ण उपन्यास है। चलिए अन्य रचनाओं को पढ़ते हैं। तो मैला आंचल, प्रति परिकथा, कितने चौराहे, दीर्घतप्पा, जुलूस और पलटू बाबू रोड, ये सभी इनके द्वारा रचित उपन्यास है। अब इनके उपन्यासों का जो है आपको क्रम भी पूछा जाता है, तो बाकी अन्य उपन्यासों का आप क्रम भी ध्यान में रखिएगा और मैला आंचल जो है इसकी आप डिटेल पढ़िएगा। अब इनके कहानी संग्रह कौन है तो वो भी पूछे जाते हैं। ठुमरी, हाथ का जस, मेरी प्रिय कहानियाँ, अग्निखोर, आदिम रात्रि की महक, एक श्रावणी दोपहर की धूप, अच्छे आदमी। वो आप याद कौन सा रखेंगे? तो ठुमरी, अग्निखोर, आदिम रात्रि की महक, अच्छे आदमी, ये चार तो आप याद ही रखिएगा।
ऋण जल, धन जल, वन तुलसी के गंध, श्रुत अश्रुत पूर्व नेपाली क्रांति कथा इनके द्वारा रचित संस्मरण और रिपोर्ताज है। तो रेणु के रिपोर्ताज भी पूछे जाते हैं, संस्मरण और रिपोर्ताज भी पूछे जाते हैं। रेणु रचनावली में पाँच खंडों में राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित है। मैला आंचल और तीसरी कसम पर फ़िल्में बनी जो काफ़ी लोकप्रिय हुई। अब बात करेंगे हरिशंकर परसाई की। तो इनका जन्म 22 अगस्त 1924 को हुआ था, निधन इनका 10 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे हुआ था। जन्म स्थान है गाँव जमानी, जिला होशंगाबाद, मध्य प्रदेश। इनके द्वारा किस चीज़ का संपादन किया गया? तो वर्ष सन उन्नीस सौ छप्पन से उनसठ तक जगल, जबलपुर में वसुधा नामक पत्रिका का जो है इन्होंने संपादन किया है। सम्मान की बात करें तो साहित्यिक अवदान के लिए जबलपुर विश्वविद्यालय से डी लिट की मानद उप साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ बयासी में अनेक अन्य पुरस्कारों से जो इनको सम्मानित किया गया। यात्रा की बात करें तो विश्व शांति सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधि मंडल के रूप में उन्नीस सौ बासठ में सोवियत रूस की जो है इन्होंने यात्रा की है। अब बात करेंगे इनके द्वारा रचित कृतियों की, जिससे प्रश्न पूछे जाते तो रोते, हँसते हैं, रोते हैं, भूत के पाँव पीछे, तब की बात और थी, जैसे उनके दिन फिरे, सदाचार का ताबीज, पगडंडियों का जमाना, वैष्णव की फिसलन, पाखंड का आध्यात्म, सुनो भाई साधो, विकलांग श्रद्धा का दौर, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, निठल्ले की डायरी। तो ये सभी इनकी रचनाएँ महत्वपूर्ण हैं। इनकी संपूर्ण रचनाएँ जो है परसाई रचनावली नाम से छह खंडों में राजकमल प्रकाशन द्वारा प्रकाशित है। तो अब इनकी रचनाएँ जो है और ये जो है व्यंग रचनाकार के रूप में जाने जाते हैं, तो ये सभी रचनाएँ इनकी व्यंग रचनाओं के अंतर्गत आती है। अब बात करेंगे ओदोलेन स्मेकल की। इनका जन्म है 18 अगस्त 1928 की। जन्म स्थान है ओलोमोत्स नगर से सटा हुआ गाँव लोशेव, चेकोस्लोवाकिया, यूरोप। तो भारत सरकार द्वारा विश्व हिंदी पुरस्कार उन्नीस सौ उनासी से इनको सम्मानित किया गया है। इन्होंने प्रथम तथा द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन में जो अपना योगदान दिया है। इनके द्वारा रचित रचनाएँ कौन सी है? तो प्रेमचंद का गोदान, आधुनिक हिंदी कविता का संकलन, भारतीय लोक कथाएँ, भारत के नवरूप, ये देवता कहाँ से आए, निबंध है इनके द्वारा, तेरे दान किए गीत, नमो नमो भारत माता इनके द्वारा रचित कविता संकलन है। ये दोनों इनके कविता संकलन है और ये सारे इनके निबंध है, ये ध्यान में रखिएगा। चलिए अब बात करेंगे कृष्ण कुमार की। तो इनका जन्म है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, जन्म स्थान है टीकमगढ़, मध्य प्रदेश।
इनको सम्मान कौन सा प्राप्त हुआ? तो भारत और पाकिस्तान की स्कूली पाठ्यपुस्तकों में प्रस्तुत आज़ादी के संघर्ष में इतिहास का अध्ययन के लिए जवाहरलाल नेहरू फेलोशिप, गद्य लेखन के लिए शरद जोशी सम्मान जो इनको प्राप्त हुआ है। इनकी कृतियां हैं नीली आंखों वाले बगुले, त्रिकाल दर्शन, ये इनके कहानी संग्रह है। अब्दुल मजीद का छुरा इनके द्वारा रचित यात्रा वृत्तांत है। आज नहीं पढ़ूंगा इनके द्वारा रचित बाल कथा संग्रह है। विचार का डर स्कूल की हिंदी इनके द्वारा रचित निबंध संग्रह है। राज्य, समाज और शिक्षा, शैक्षिक ज्ञान और वर्चस्व, बच्चे की भाषा और अध्यापक, शिक्षा और ज्ञान, गुलामी की शिक्षा और राष्ट्रवाद इनके द्वारा रचित शिक्षा दर्शन है। और महके सारी गली गली बाल कविताओं का संकलन है। What is worth teaching, social character of learning, political agenda of education, learning from complete prejudice and pride, ये इनके द्वारा रचित इंग्लिश की पुस्तकें हैं। संप्रति अगर बात करें तो इन्होंने निदेशक एनसीईआरटी नई दिल्ली ये है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे कबीरदास के बारे में। तो इनका जन्म जो है तेरह सौ निन्यानवे, जो कि अनुमानतः है ज्येष्ठ पूर्णिमा चौदह सौ छप्पन विक्रम संवत। निधन इनका अनुमानतः पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी। जन्म स्थान भी कबीरदास का पूछा जाता है तो काशी, वाराणसी और मगहर बस्ती उत्तर प्रदेश, तो दो इनके जन्म स्थान माने जाते हैं, काशी और मगहर। इनके माता पिता का नाम है नीमा और नीरू। दीक्षा गुरु इनके कौन है? तो स्वामी रामानंद, रामानंद रामावत संप्रदाय के प्रवर्तक, प्रसिद्ध वैष्णव संत और आचार्य के रूप में जो है थे स्वामी रामानंद जो है इनके दीक्षा गुरु है। रचनाओं की बात करें तो इनके, इनकी रचना आपको बीजक और कबीर ग्रंथावली। और बीजक का संपादन, बीजक जो है किसने लिखा है? इनके शिष्य धर्मदास के द्वारा जो है लिखा गया है। बीजक में क्या है? तो साखी सबद और रमैनी। चलिए अब बात करेंगे मीराबाई के बारे में। तो इनका जन्म 1504 ईस्वी है, निधन इनका पंद्रह सौ अट्ठावन से तिरसठ के बीच में है। जन्म स्थान राजस्थान के मेड़ता के समीपवर्ती गांव कुड़की में। इनके पिता का नाम राठौर रतन सिंह है। राव दूदा जी के पुत्र और जोधपुर नगर बसाने वाले राव जोधा जी के पौत्र। इनका विवाह चित्तौड़ के राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र राणा भोजराज से 1516 में हुआ था और विवाह के सात वर्षों के बाद भोजराज का निधन हो गया। इनकी रचनाएं कौन सी है? तो मीराबाई की रचनाएं भी अधिकतर पूछी जाती है। गीत गोविंद का टीका, नरसी जी का मायरा, राग गोविंद, राग सोरठ के पद, ये सभी जो है मीराबाई के रचनाएं हैं। इनका क्रम भी नेट की परीक्षा में एक बार पूछा गया था, ठीक है।
चलिए बात करेंगे सहजोबाई के बारे में। तो इनका जन्म 1725 ईस्वी है, निधन इनका अज्ञात है। जन्म स्थान परीक्षितपुरा दिल्ली के निकट है। पिता का नाम इनके हरिप्रसाद भार्गव है। इनके दीक्षा गुरु चरणदास हैं, जो कि प्रसिद्ध संत कवि हैं। विशेषता ये जो है आजीवन अविवाहिता रही है। इनकी रचना जो है हमें सहज प्रकाश प्राप्त होती है। तो सह, सहजोबाई सहज प्रकाश इनकी रचना है। अब बात करेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में। इनका जन्म 9 सितंबर 1850 ईस्वी है, निधन 6 जनवरी अठारह ईस्वी है। जन्म स्थान वाराणसी उत्तर प्रदेश है। इनकी माता का नाम पार्वती देवी और पिता का नाम गोपाल चंद्र है। तो और इनका कवि नाम जो है गोपाल चंद्र गिरधर दास है इनके पिता का नाम। आ जाते हैं इनकी रचनाओं पे। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र की काव्य रचनाएं कौन सी है? प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, वर्षा विनोद, जातीय संगीत, विजय वल्लरी, ये सभी इनकी काव्य रचनाएं हैं। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र की काव्य रचनाएं भी कई बार पूछ ली जाती है। नाटक तो इनके महत्वपूर्ण है। तो विद्या सुंदर, रत्नावली, नीलदेवी, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, सत्य हरिश्चंद्र, श्री चंद्रावली आदि। इनकी गद्य रचनाएं कौन सी है? तो वैष्णव सर्वस्व, एक कहानी, कुछ आप बीती कुछ जग बीती, स्वर्ग में विचार सभा, जातीय संगीत, तो ये सभी इनकी गद्य रचनाएं हैं। इनकी संपूर्ण रचनाएं जो है भारतेंदु ग्रंथावली के नाम से तीन खंडों में विभाजित है और एक जो है भारतेंदु समग्र के नाम से संकलित है। ठीक है, अब आपको याद रखना है इनकी काव्य रचनाएं, इनके नाटक, ये दो तो आप याद ही रखेंगे। चलिए अब बात करेंगे केदारनाथ सिंह की। इनका जन्म है उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी, जन्म स्थान है चकिया, जिला बलिया, उत्तर प्रदेश। इनको कौन सा सम्मान प्राप्त है? तो इनको जो है साहित्य अकादमी सम्मान प्राप्त है। कुमार आशान कविता पुरस्कार भी इनको प्राप्त है। इसके अलावा दयावती मोदी कविता पुरस्कार भी इनको मिला है। इनकी कृतियाँ कौन सी है? तो अब इनकी कृतियाँ भी महत्वपूर्ण है। अभी बिल्कुल अभी ज़मीन पक रही है, यहाँ से देखो, अकाल में सारस, उत्तर कबीर और अन्य कविताएं, बाघ, ये सभी इनके कविता संग्रह है। कल्पना और छायावाद, आधुनिक हिंदी कविता में विधान, मेरे समय के शब्द, ये इनके द्वारा रचित आलोचनात्मक एवं शोध ग्रंथ है। प्रतिनिधि कविताएं, संपादक परमानंद श्रीवास्तव, राजकमल प्रकाशन, नई दिल्ली। तो इनकी सभी कविताएं जो है प्रतिनिधि कविताएं नाम से संकलित है। चलिए अब बात करेंगे अरुण कमल की। इनका जन्म है पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, जन्म स्थान है नासिरगंज, जिला रोहतास, बिहार। इनकी माता का नाम सुरेश्वरी देवी और पिता का नाम कपिल देव मुनि था। पुरस्कार की बात करें तो भारत भूषण अग्रवाल स्मृति पुरस्कार, सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार, श्रीकांत वर्मा स्मृति पुरस्कार, रघुवीर सहाय स्मृति पुरस्कार, शमशेर सम्मान, नए इलाके में कविता संकलन के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है।
तो ये इनको प्राप्त पुरस्कार है, ठीक है। अब इन्होंने जो है कौन कौन सी पत्रकारिता जो है की है, तो प्रभात खबर रांची के लिए अनुसार नामक अनुवाद स्तंभ, नव भारत टाइम्स पटना के लिए जनगण मन स्तंभ में इन्होंने टिप्पणियां लिखी है। इसके बाद इनकी बात करते हैं इनके द्वारा रचित कृतियों के बारे में। अपनी केवल धार, सबूत, नए इलाके में, पुतली में संसार, ये इनके कविता संग्रह है। कविता और समय इनके द्वारा रचित आलोचनात्मक ग्रंथ है। वियतनामी कवि तोहू की कविता, कविताओं टिप्पणियों की पुस्तिका। चलिए ये सब तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं, अगर मैं बात करूं तो इनके द्वारा यही आप याद रखिएगा, इनकी कविता संग्रह और इनकी कृति के बारे में। चलिए अब बात करेंगे तो यहाँ जो है हमारा दिगंत भाग एक और दो में जितने कवि और लेखक दिए गए हैं तो उन सभी का संकलन जो है यहाँ पे उन आ, समाप्त होता है। तो इतने ही कवि और लेखक आदि जो है आपके कक्षा ग्यारह और बारह में आ, दिए गए हैं, जिन सभी का संकलन आ, मैं यहाँ लेके आई थी। नेक्स्ट वीडियो में अगर मैं बात करूँ तो इसके अलावा मैं और भी चीज़ें जो है आपके एस सी आर टी से लेके आऊँगी। इसके अलावा कक्षा नौ दस और कक्षा छः से आठ के लिए भी जो आपको लेखक कवि दिए गए हैं उनका भी परिचय मैं इसी प्रकार से लेके आऊँगी। तो वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।